गुड मॉर्निंग इस्टेंट आफ क्लास 5 टूड़े भी बिल स्टार्ट न्यू टॉपिक हमने कल बढ़ा था ट्राइंगल के बारे में टाइप आफ ट्राइंगल अकॉडिंग ट्राइंगल बढ़ चुके थे कि त्री टाइप के ट्राइंगल होता है इसके लंग ındग ट्राइंगल और इक्यू ट्राइंगल आज हम पढ़ेंगे अकॉडिंग ट्राइंगल कितने ट्राइंगल के होता है एक्यूट य्ा और एक्यूत ट्राइंगल जिस एंगल की तीनों एङंगल एक्युट हो मतलब कि 90 डिगरी से कम हो उस ट्राइंगल को क्या बोलेंगे एक्यूत एंगल ट्राइंगल या फिर एक्यूत ट्राइंगल भी बोल सकते वोररई, एक्जम्पल In Triangle PQR All the Triangle are Less than 90 Degree देखो, Triangle PQR में जितने भी Triangle है PQR में जितने भी Angle है वो सभी 90 Degree से कम है, तो ये हमारा कौनसा Angle, Contraire Angle Active Angle Triangle Next हाता हैं हमारा Right Angle Triangle, इसी के नाम से पताद चल रहा है कि यह कौन सा इंगल होगा right angle सो होता है 90 degree से कान 90 degree से जादा correct तो 90 degree का होता है इस से मतलब कि इसमें जितने देखो इसमें पढ़ते हैं a triangle in Canvas one angle is a right angle इसमें कह रहा है कि जिस triangle में one angle 90 degree का हो उसको हम right angle triangle बोलेंगे और right triangle भी बोल सकते हैं for example triangle xyz हम इसमें नहीं में देखता है do xyz में永ंजय में एक्स वाई याई वाली वो राइट डिग्री यह जाने कि 90 दिग्री यह तो यह ट्राइंगल होगा राइट एंगर ट्राइंगल भी विसा कम बोल सकते हैं next आता है हमारा obtuse angle triangle अब obtuse angle triangle कौन सा होता है a triangle in which one of the angle is an obtuse angle ऐसा triangle जिसका one angle obtuse angle हो obtuse angle कौन सा होता है more than 90 degree but less than 180 degree जो angle 90 degree से तो जादा हो लेकिन 180 degree से कम हो इस column obtuse angle triangle और obtuse triangle भी बोल चकते हैं हम इसे ठीक है या तो obtuse angle triangle बोल दो या obtuse triangle बोल दो अब हम देखेंगे for example for example triangle LMN अब हम देखेंगे LMN में LMN में हमारा one of its angle is obtuse so it is an obtuse angle triangle इसका one angle जो है obtuse angle है यानि कि 90 degree से तो जादा है लेकिन 185 degree से कम है तो यह one यह कौन सा triangle obtuse angle triangle या फिर हम इसे obtuse triangle भी बोल सकते हैं